नमस्कार दोस्तों, VINEET PANDEY आपके सामने फिर से। और जी हाँ, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई हैं आपको, बहुत सारे लोगों के रिव्यूज पढ़े मैंने। Paper 1 out of the world बोला जा रहा है, कोई ये नहीं कह रहा आउट ऑफ द सिलेबस है, सभी कह रहे हैं सर ये आउट ऑफ सिलेबस नहीं है, ये आउट ऑफ द वर्ल्ड है। दोस्तों मैंने इस बार एग्जाम नहीं दिया, लेकिन हमेशा ऐसा ही होता है, जब भी मैं कभी एग्जाम मिस करता हूं या तो बहुत आसान आता है या बहुत टफ आता है, और दोनों सिचुएशन में मेरे को सिर्फ एक बार होता है कि यार बहुत आसान था, मैं देता तो बिना पढ़े ही निकल जाता, या बहुत टफ था तो ये एग्जाम तो देना था, फेस करना था। तो दोस्तों Paper 1 क्राइसिस ये पहली बार नहीं हुआ है, ये 2014 जून में भी हुआ था। Paper 1 टफेस्ट आया था, आउट ऑफ द वर्ल्ड आया था। प्लस क्या सिर्फ Paper 1 ने सबको रुलाया है? तो बहुत सारे केसेस में हमने ये देखा है कि Paper 2 ने भी रुलाया है, Paper 2 ने भी दुखी किया है। हालांकि मैं अपने सब्जेक्ट के लिए तो सिर्फ सीधी सी बात है, आप बोलोगे सर अपने सब्जेक्ट की तो तारीफ करनी करनी है। मेरे पास मेरे सब्जेक्ट के जो रिव्यू हैं, जो मैंने स्टेटस भी लगाए थे कुछ, वो फिलहाल तो यही है कि सर पढ़ा हुआ आया था, जो आपने पढ़ाया था वो था। हालांकि कोई बात नहीं, इस पे बात नहीं करते, बात करते हैं Paper 1 पे। Paper 1 हजारों टीचर्स अवेलेबल हैं, हर दूसरा आदमी Paper 1 पढ़ा रहा होता है। बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत सारे वीडियोस हैं, बहुत सारे रेफरेंसेस हैं, बहुत सारे ग्रुप्स हैं। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि Paper 1 ने ऐसे आके सबको चौंका दिया, लोगों को क्वेश्चन समझ नहीं आ रहे थे, सवाल समझ नहीं आ रहा था। इसके साथ दूसरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम, दूसरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह था, लोगों की कंप्यूटर स्क्रीन जो है वो हैंग हो गए। आप मेरा पिछला video देखिएगा जो मैंने बनाया है, उसमें आप कमेंट्स पढ़िए, एक या दो लोगों को शायद छोड़ के सबने लिखा है सर मेरा कंप्यूटर 20 मिनट हैंग था, मेरा 10 मिनट हैंग था, सर मुझे आंसर्स नहीं दिख रहे थे, सर मेरे को ब्लर आंसर मिल रहा था, या सर जब भी मैंने पेज चेंज करने की कोशिश की पेज मेरा हैंग हो गया, मेरा समय खराब हुआ। और यहां तक कि यह भी सुनने में आया कि हमारे आंसर सबमिट ही नहीं हुए कंप्यूटर की गलती के कारण। देखा जाए तो नेट में एक सिस्टम है, अगर आप कुछ नहीं करते हैं तो समय समाप्त होने के बाद भी आपके आंसर्स अपने आप सबमिट हो जाते हैं। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ने कहा कि नहीं सर सबमिट नहीं हुए। तो अब आता है मेन सवाल, Paper 1 क्राइसिस। बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंप्यूटर्स फेल करवाने वाले हैं, कंप्यूटर्स की वजह से बहुत सारे बच्चों के सपने अधूरे रहने वाले हैं। हालांकि इस पे हमें एक सवाल उठाना है, मैं आपके साथ मिलकर एक सवाल उठाऊंगा। बहुत जल्दी हम सरकार से सवाल करेंगे कि इन बच्चों का जो 15 महीने 18 महीने से पढ़ रहे हैं कि अब एग्जाम होगा, अब एग्जाम होगा, अब एग्जाम होगा, आपने उन्हें क्या दिया?
सोचिए कब से, पिछले तीन महीने से एग्जाम पोस्टपोन हो रहा है, कभी डेट नहीं आ रही, कभी एडमिट कार्ड नहीं आ रहा, फिर एडमिट कार्ड आ रहा है तो 200-200 किलोमीटर दूर जा रहा है सेंटर। इतनी सारी प्रॉब्लम्स के बाद अब आप बच्चों के साथ क्या करने वाले हैं? तो दोस्तों अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। क्वेश्चन ये है कि ठीक है, पेपर वन ने बर्बाद किया, कंप्यूटर्स ने रुलाया, तो Cut Off क्या रहेगा? Now look at this thing, हम आपके बारे में Cut Off के बारे में एक बात कर रहे हैं। ये Cut Off ओवरऑल सभी सब्जेक्ट्स के लिए है। प्लस मैंने यहां पे 2014 का रेफरेंस दिया है, 2017 दिसंबर का रेफरेंस दिया है। इनमें पेपर वन बहुत ज्यादा ही टफ आया था, आउट ऑफ सिलेबस था। दोस्तों जब पेपर वन टफ आता है तो फेल होने का जो परसेंटेज है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं इंग्लिश लिटरेचर है, आठ बार नेट हूं, दो बार जेआरएफ हूं, लेकिन अगर आप मुझे पूछेंगे कि सर पेपर वन और पेपर टू आपको क्या पसंद है, मैं बोलूंगा मुझे पेपर टू आता है, पेपर वन में मैं जीरो हूं। तो जनरली क्या होता है कि हमारा सारा अटेंशन पेपर टू में रहता है, पेपर वन को हम लेते हैं लाइटली। प्लस अगर अच्छे से भी पढ़ रहे हैं और सिलेबस से बाहर आ रहा है तो आप क्या करेंगे? तो पेपर वन अगर टफ है तो आपका जो रिजल्ट है वो बहुत ज्यादा डाउन जाएगा, रिजल्ट जो है वो नीचे जाएगा, गिरेगा। यानी कि सवाल आता है कि अगर रिजल्ट नीचे गिरेगा तो फिर रिजल्ट क्या रहेगा। तो दोस्तों यहां पे एक सिंपल सी चीज है जो मैं आपको बता रहा हूं। मैंने आपको बताया 2014 जून, 2017 दिसंबर, इनका रेफरेंस है। मैं यहां पे आपके लिए क्लियर कर देता हूं। Approx general category for U R unreserved, आपका जो Cut Off है वो अप्रॉक्स 51% टू 53 के बीच में रहेगा। Please mention this thing clearly. अभी तक ऊपर वाले की दया से जितनी Cut Off बोली है, पॉइंट्स में फर्क आता है, अदरवाइज उतना ही रहता है। तो 99% इसको मार्क कर लीजिएगा, आ, हो सके आने के बाद तो आप स्क्रीनशॉट भी लगाइएगा। 51 टू 53% जनरल कैटेगरी की Cut Off जाएगी। इतनी कम Cut Off पहले भी जा चुकी है तो कोई नई डील नहीं है। प्लस अगर हम ओबीसी Cut Off की बात करें, ये आपका 46% टू 48% के बीच में रहेगा। इसको आप अलग कलर्स में आपको मेंशन भी कर देता हूं यहां पे, आप ध्यान से देखिएगा। प्लस अब आता है हमारे पास जो हमारे पास दो और कैटेगरीज हैं, एससी और एसटी। इसके अलावा अगर और भी कोई जैसे पीडब्ल्यूडी है तो ये दोनों Cut Offs अप्रॉक्स सेम रहेंगी और इसको हम मान के चलते हैं 41% टू 43%। पहले भी जा चुकी हैं same percentage, so nothing to worry, approx यही रहेगा। दोस्तों याद रखना कि पेपर वन बहुत बड़ी मात्रा में रिजल्ट नीचे गिराता है। प्लस बहुत सारे डिजर्विंग बच्चे जिनके कंप्यूटर्स हैंग हो गए, बहुत सारे टॉपर्स बच्चे जिनके कंप्यूटर्स हैंग हो गए, तो कोई है ही नहीं ऐसा जो परसेंटेज या परसेंटाइल ऊपर खींच पाए। तो दोस्तों सबसे बड़ी चीज यह है कि आपको याद रखना है ये होगा आपका Cut off. इसको आप ध्यान से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लगाना चाहे स्क्रीनशॉट लगा सकते हैं। दूसरी चीज मैं आपको एक सजेस्ट करूंगा, खास करके उन बच्चों का जिनका कंप्यूटर हैंग हुआ था, जिनको परेशानियां हुई थी, एनटीए को ईमेल करो। आपकी तरफ से ईमेल मैं भी करूंगा, लेकिन मेरा ईमेल सिर्फ एक ईमेल होगा, लेकिन आप हजारों बच्चे हो, आप, आपका हक है, आप भारतीय नागरिक हो, आप टैक्स देते हो, आप फीस भरते हो एग्जाम की, आप अपनी परेशानी से एनटीए को अवगत करवाओ। एक एग्जाम में अगर किसी बच्चे का सिर्फ मूड खराब कर दिया जाए तो भी वो फेल हो सकता है। यहां तो आपका कंप्यूटर ही खराब था, कंप्यूटर ही हैंग हुआ है। तो दोस्तों प्लीज सवाल उठाइए, अपने हक की बात कीजिए और हां, हमें SUBSCRIBE करके सपोर्ट कीजिए, क्योंकि हम आपके साथ हैं। Thank you.